मन्च पर विराजमान, राजस्तान के राजपाल, स्रिमान कलराज मिश्र जी, केंद्रिय मंत्रिमंडर के मेरे सहयोगी और इसी धर्ती के सेवक वाई गजेंद्र सी शेखावत, कैलाज चौदरी, राजस्तान सरकार के मंत्री भाई वजनलाल, साउसद और भारतिय जनता पार्टी के प्रदेश्च ज्यक्ष, स्रिमान सेपी जोसी जी, अन्य हमारे साउसद गाण, सभी जन प्रतिनिदी, देवी और सजनों, सर्व प्रथम एस्वरिय नगरी, मंडोर, वीर, जुर्गाद, साउस राठोर जी की स्वीर भूमी को शत्य शत्य नमन करता हूँ, आज मारराड की पवित्र धर्ती, जोधपूर में कई बड़े विकास कारियों का लोकारपण और शिलान्यास हुआ है, बीते नव वर्षों में हमने राजस्थान के विकास के लिए जो निरंतर प्रयास किये हैं, उनके परिणाम आज हम सब अनुभव कर रहे हैं, देख रहे हैं, मैं आप सभी को इन विकास कारियों के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, साथियों राजस्थान वो राज्य हैं, जहां प्राचीन भारत के गव्रव के दर्शन होते हैं, जिसमें भारत के शावरिय, सम्रुद्धी और संस्कृती जलक्ती है, कुछ समय पहले जोदपूर में जी ट्विंटी की जो बैटक होई, उसकी तारीफ, दुनिया भर के महमानों ने की, चाहे हमारे देश के लोग हो, या विदेशी परियतक हो, हर किसी की इच्छा होती है, तो एक बार संस्कृती जोदपूर देखने के लिए जरूर आएं हैं, हर कोई रेतिले धोरों को महरानगर्ड और जस्वन थड़ा को जरूर देखना चाहता है, यहां के हेंडिकाप को लेकर बहुत कुछ उसके लिए उत्तुन्सा रहती है, इसलिए यह जरूरी है कि भारत के गवरवशाली अतीज का प्रतिनी दित्व करने वाला राजस्तान, भारत के भविश का भी प्रतिनी दित्व करें, यह तभी होगा जब मेवार चे लेकर मारवार तक, पूरा राजस्तान विकास की बुलंदियों को छुए, यहां आधुनेक इंफ्रास्रेक्टर निर्मान हो, बीका नेर से बाड़ मेर होते हुए, जामनगर तक जाने वाला एक्स्प्रेस में कुरिडों, दिल्ली मुंबई एक्स्प्रेस में, राजस्तान में आधुनीक और हाईटेक इंफ्रास्रेक्टर का उदाहरन है, भारत सरकार, आज राजस्तान में, हर दिशा में, चहू दिशा में, रेल और रोड समेत, हर शेत्र में, तेज गती से काम कर रही है, इसी सान, रेलवे के विकास के लिए, करीब करीब, साड़े नौ हजार करोड रुपे का बजेट, राजस्तान को दिया गया है, ये बजेट, पिछली सरकार के, सालाना आउसत बजेट से करीब, चौदा गुना ज़्यादा है, और ये मैं कोई पॉलिटिकल स्टेट्मेंट नहीं कर रहा हूं, फैक्ट्विल जानकारी दे रहा हूं, वरना मिडिया वाले लिखेंगे, मोधी का बड़ा हमला, आधाधी के बाद के इतने दसकों में, दो हजार चौदा तक, राजस्थान में लगबग, छेसो किलोमेटर रेल लाइनों का ही बिजली कर हूँ हूँ, चेसो किलोमेटर, बीते नव वर्सों में, तीन हजार साथ सो किलोमेटर से ज़्यादा, रेल ट्रेक्स का बिजली करन हो चुका है। इन पर डिजल एंजीन के जग एलेक्ट्रिक एंजीन वाली ट्रेनेग चलेगी, इससे राजस्तान में प्रदुशन भी कम होगा और हवा भी सुरक्षित रहेगी। अम्रिद भारत स्टेशन स्कीम के तहत हम राजस्तान के 80 से ज़्यादा रेलवे स्टेशनों को भी आदुनिक्ता के साथ विक्सित कर रहे हैं। हमार यहां शांदार एरपोर्ट बनानी की फैशन तो है, बड़े-बड़े लोग वहां जाते हैं, लेकिन मोदी की दुनिया कोई अलग है, जहां गरीब और मध्यमबर का ब्रेक्ति जाता है, मैं उस रेलिवे स्टेशन को एरपोर्ट से भी बढ़िया बना दूंगा। और इसमें हमारा जोदपूर रेलिवे स्टेशन भी शामिला है, भाईयों बहनों, आज रोड और रेल की जिन परियोजनाओं को शुरू किया गया है, उनसे विकास के इस अभ्यान को और गती मिलेगी, रेल लाइनों के दोहरी करन से यात्रा में लगने वाला जो समय है, वो कम होगा और सुविधा भी बढ़ेगी, मुझे जेसल मेर दिल्ली एक्सप्रेस ट्रेइन और मारवार खामली गार ट्रेइन को हरी जिन दिखाने का भी सौभागे मिला है, और कुछ दिन पहले मुझे वंदे भारत के लिए भी मोका मिला था, आज यहां रोड के तिल प्रोजेस का भी सलान्यास हुआ है, आज जोदपूर और उदैपूर एरपोर्ट के नए पैसेंजर टर्रिमिनल बिल्लिंग का सलान्यास हुआ है, इन सभी विकास कारियों से इस इलाके की लोकल अर्थेववस्ता को बल मिलेगा और रोजगार के नए आउसर परदा होगे, इस राजस्थान में टूरिजम सेक्टर को भी नई उर्जा देने में मदद करेगा, साथियों हमारे राजस्थान की मेडिकल और इंजिनेरिंग एजुकेशन के खेत्र में अपनी एक अलग पहचान रही है, कोटा ने देश को कितने ही डॉक्टर्स और इंजिनेरिंग दिये हैं, हमारा प्रयास है कि राजस्थान एजुकेशन के साथ साथ मेडिकल और इंजिनेरिंग की दुरुष्टी से भी नई उचाईयों को प्राप्त करने वाला एक अच्छे साच्छा हब बने, इसके लिए एम्ज जोत्पूर में ट्रॉमा, इमर्जन्सी और क्रिटिकल केर की एडवांस सुविधाओं को विक्सित किया जा रहा है, प्रधान मंत्री आविश्पान भारत इंफ्रासेक्टर मिशन के तहट जीला अस्पतालों में भी क्रिटिकल केर बॉक्स बनाए जा रहे हैं, मुझे खुशी है कि एम्ज जोत्पूर और आयाइटी जोत्पूर इस संसाम और राजतानी नहीं बल्कि पूरे देश के प्रीमियर इंस्टिट्यूट्स बन रहे हैं, एम्ज जोत्पूर ने मिलकर मेडिकल टेक्नॉलोजी के खेटर में नई शंभावन आपर काम चुरू किया है, रोबोटिक सर्जिरी जैसे हाई टेक मेडिकल टेक्नोलोजी भारत को रिसर्स के खेत्र में इंडिस्ट्री के खेत्र में एक नया नई उचाई पर ले जाने वाला काम है इसे मेडिकल टूरिजम को भी बढ़ावा मिलेगा साथियों राजस्तान प्रकृति और पर्यावरण से प्रेम करने वाले लोगों की दर्ती है गुरुजंबेश्वर और बेश्णवाई समाज नेहां सद्यों से उस जिवनशहली को जीया है जिसका आज पूरी दुनिया अनुसरन करना चाहती है हमारी इस विरासत को आधार बना कर आज भारत पूरे विश्व का मारदर्सन कर रहा है मुझे विश्वास है हमारी ये प्रयाश विक्सित भारत का आधार बनेंगे और भारत विक्सित तभी होगा जब राजस्तान विक्सित होगा हमें मिलकर राजस्तान को विक्सित बनाना है और सम्रुद्ध बनाना है इसी के संकल्ब साथ, इस कारकम की मंच की कुछ मर्यादा हैं, तो मैं यहाँ ज़्यादा समय आपको लेता नहीं हूँ, इसका बाद खुले मैदान में जा रहा हूँ वहाँ का मिजाज भी अलग होता है, माहूल भी अलग होता है, मकसद भी अलग होता है तो कुछ मिनिट के बाद वहाँ खुले मैदान में मिलते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद कि अलग होता है